आज मैं बनाने जा रही हूँ उड़द दाल का बड़ी, और ये बड़ी बनाना बहुत ही आसान है और इसे आप साल भर तक ला स्टोर करके भी रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब वगैरह कुछ नहीं होगा। बस एक बात का ध्यान रहे कि इस बड़ी को अच्छे से धूप में तीन से चार दिन सुखा ले। सुखाने के बाद आप डब्बे में बंद करके साल भर तक आप इसे चला सकते हैं, बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं होगा। तो
Hello friends, easy to cook food में आप सभी का स्वागत है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए मैं रेसिपी को शुरू करती हूँ।
यहाँ पर मैंने लिया है उड़द दाल। मैंने लिया है पाँच सौ ग्राम उड़द दाल। दाल को मैंने रात में ही भिगो दिया था और ये अच्छे से फूल गया और इसका जो पानी था मैंने निकाल दिया है। तो यहाँ पर मैंने मिक्सी जार में इसे डाल दिया है। तो मैं इसे अब पीस लेती हूँ। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर इसे पीस लिया है। तो मैं इसे एक बाउल में निकाल लेती हूँ और सेम तरीक़ा से जो बचा हुआ दाल है उसे भी मैं पीस लूँगी। तो यहाँ पर सारे उड़द के दाल है जो मैंने पीस लिया है। पीसने वक्त ज़्यादा पानी आप इसमें ना डालें, बस थोड़ा सा ही पानी डाल के इसे पीसे। तो उड़द दाल में डालने के लिए मैं मसाला तैयार कर लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने गोलकी जीरा थोड़ा सा डाला है और ये मैंने थोड़ा सा सौंफ डाला है और थोड़ा सा मैं इसमें खड़ा धनिया डाल रही हूँ और मसालों को मैं पीस लेती हूँ। इससे जो उड़द दाल के बड़ी में टेस्ट है बहुत ही अच्छा आता है। तो ये देखिए मैंने थोड़ा दरदरा ही इसे पीसा है। तो जो मैंने मसाला तैयार किया है उसे मैं उड़द दाल में डाल देती हूँ। ये देखिए, और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा हींग लिया है और इसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाला है और इसे मैं अच्छे से मिला लेती हूँ। तो ये भी मैंने इसमें डाल दिया है और इसे मैं अच्छे से मिला लेती हूँ। तो यहाँ पर मैं चम्मच से मिला रही हूँ, आप चाहे तो इसे हाथ से भी अच्छे से मिला ले। तो यहाँ पर मैंने अच्छे से मिला लिया है। ये देखिए बिल्कुल ही रेडी हो गया है। तो मैंने एक बड़ा सा प्लेट लिया है, थोड़ा सा मैंने तेल डाला है और अच्छे से इसे मैं फैला देती हूँ। इसे बड़ी है जो चिपकेगा भी नहीं, आराम से आप उलट पलट सकते हैं। तो यहाँ पर मैं थोड़ा थोड़ा मिश्रण को ले रही हूँ और एक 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 साइज का ही मैं बड़ी इस तरह से तोड़ते जा रही हूँ। ये देखिए, तो यहाँ पर सारे मैंने बड़ी को ये तोड़कर बना लिया है। तो ये देखिए, इसे मैं तीन से चार दिन कड़ा धूप में छत पर रख दूँगी तो बड़ी है जो बिल्कुल ही अच्छे से सूख जाएगा। तो ये देखिए तीन से चार दिन हो गया था तो बड़ी बिल्कुल ही सूख के तैयार हो गया है। तो ये बिल्कुल ही जो आप मार्केट से ख़रीदते हैं उससे बेहतर और अच्छा बड़ी घर पर आप इस तरह से बना सकते हैं। जब घर में सब्ज़ी वगैरह कुछ भी ना हो तो आप इस बड़ी का सब्ज़ी बनाकर खाइएगा, खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आप चाहे तो बड़ी का बना सकते हैं या तो बड़ी बैगन भी बना सकते हैं। ये सब्ज़ी खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मैं मिलूँगी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।